हेलो दोस्तों नमस्कार आपका एक बार फिर स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल ड्रीमर्स पर दोस्तों सबसे पहले तो जो लाल बठाने इसे दबा कर चैनल को सबस्क्राइब कर लो और जो साइड में बेल आइकन है इसको भी प्रेस कर लो जिससे कि आपको हमारी सबी ट्रीक वाली वीडियो का नोटिफिकेशन डेली बेसिस पर मिलते रहे हैं दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं 6 माई 2020 के करेंटे फिर पढ़ने जा रहा हूँ इस वीडियो को आपको शुरू से लेकर आखरी तक देखना है जिसे की आप सभी क्वेस्टेस को अच्छे त्माग में बैड़ सक़े और दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से जादा से से यह वह कारना है जो कि हमरास में एक pattern रहता है यानि कि जो हमारे कल के questions के एक बार हम पहले उनको revise करते हैं और उसके बाद हम आज एक questions को discuss करते हैं revise दोस्तो हम इसलिए करते हैं जिससे कि आपको अच्छे से याद हो जाए आपको याद रहे सारे questions की हमने कल क्या पड़ा था जिससे कि सभी questions आपको याद रहे हैं चले दोस्तो पहले एक बार क्या करते हैं कल के questions को एक बार revise कर लेते हैं अगर दोस्तो आपको वीडियो एच्छी लगे प्लिस वीडियो को like जरू करें comment करें दोस्तों के साथ जादे-जाद सेर भी करें question number one हाल ही में अंतर रास्टे अगनी समन दीवस कम बनाया गया यह कम बनाया गया दोस्तों चार मई को question number two हाल ही में पहली कोविड-19 टेस्टिंग बस लौंच की गए यह कहां पे की गई मुंबई में question number three थोड़ा उपर कर लेते हैं जिससे कि आपको अच्छे दिख जाए हाल ही में किस बैंक ने हम हार नहीं मानेंगे सीवसक पर एक सौंग जारी किया है दोस्तों यह किस बैंक ने किया है HDFC बैंक नी और दोस्तों सारे selected और important question है प्लीज नोट करते वे जरू चले नोट करन चले चलते हैं next question पर question number four पर आते हैं दोस्तों वीडियो को फैला देते हैं जो भी आपके दोस्ते फ्रेंड है आपके जो WhatsApp ग्रूप है चैनल है आप उनमें इसको सेड़िक कर सकते है question number four हाल ही में चुनाव आयोग ने किस राज्य में विधान परिसद कीडिक सीटों पर इसमें चार माई को राष्ट्य पकसी दीवस मनाया गया दोस्तों किस दे से मनाया गया अमेरिका में चलते next question पर और दोस्तों अगर आपके वीडियो बहुत ही अच्छी लगे वीडियो को लाइक जरू करा मुझे comment करके आप बतना कि आपके वीडियो कैसे लगी चलते question number seven पर आल ही में किस इसनों कर खिलाडी ने सन्यास लेने की गोफना किया दोस्तों यह किस ने की है पीटर एबडन ने और दोस्तों जो एक questions हम revise कर रहे हैं इनकी जो static gk हैं आपको कल वाली वीडियो में ही मिलेगी अगर कोई भी दोस्त इस channel पर नए है इस वीडियो को पहले बार देख रहे हैं तो दोस्तों इनकी जो static gk है जो question रिवाइस कर रहे हैं आपको कल वाली वीडियो में ही मिलेगी जो कि हमारी कल की current affair की वीडियो थी question number 8 हाल ही में किस ने मत कर forward अभियान सुरू किया दोस्तों वो किया है टिक टोक ने question number 9 हाल ही में वाड़ा ने भाड़ question number 10 हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्य मंत्री सहरी रोजगार गरंटी योजना की योजना launch की है ये किस राज्य सरकार ने की है हिमाचल परदेश ने question number 11 हाल ही में भार्चे मूल की किस खिलाड़ी ने नासा के पहले मंगल हेलिकोप्टर का नाम सुझाय है दोस्तों कि number 12 हाल ही में किस राज्य ने देहिंग पठकाई हाती रिजर्व में कोईला के खनन को मंजूरी दे दिये दोस्तों किस राज्य में हुआ है असम में उदोस्तों प्लीज सभी question को note करते हुए जो चलेंगे सारे important question है आपके लिए आने वाले exams के लिए और दोस्तों ऐसे ही हमा question करके बता सकते हैं कि आपको इवीडियो कैफी लगी चलते है next question पर question number 13 पर आते है हाल ही में रास्टिय ई-कॉमर्स मार्किट भारत मार्किट किस ने सुरू की है किस ने सुरू की है question number 14 हाल ही में किस राज्य सरकार ने कॉरोना योद्धाओ के लिए दसनाक रुपे के जीवन बीमा की गोफना किये दोस्तों यह किस सरकार ने की है पस्ची मंगल सरकार ने और दोस्तों जो CIT फुल फूम है बर वो देख लेते हैं और दोस्तों जो CIT फुल फूम है सारी important information है और दोस्तों वैसे इनके बारे मैंने आपको पहली वीडियो में बताए हुआ है आप जाके वहाँ पे पहली वीडियो चेक कर लीजे आपको वहाँ पे सभी स्टेटिक जीके मिल जाएंगी बढ़ते दोस्तों आगे वीडियो में पर दोस्तों में कोटिशन लिख पास सके हुआ और दोस्तों मेनत बहुत चरूर यह थोड़ा सालक चलते हैं आज के questions को डिसकस करने जा रहे हैं जो करके questions से हमने रिवाइस कर लिए हैं अब हम डिसकस करने जारे हैं आज के questions को question number 1 बहुते शुरू करते हैं हाल ही में विस्व हाथ सवचता दीवस कम मनाया बाद डोकों से पर माई घ़र लिस उसका अमाई वो जाएगा पांच मैं या नहीं हो जाक पामाई यह नि silk निज़ोए सवुचिता दिवस की ठीन हring कि इसका विषय क्या रहा वह एक बार देख लेते हैं इसको anglaise में क्या रहे हैं दोस्तों नर्सिस एंड मीड वाइफ क्लीन केर इज इन यूर हैंड्स और दोस्तों जैसे कि कोविड नाइंटीन चल रहा है उसको हाथ उसको देखते हुए जो इसकी थीम रखी गई है वो इसलिए रखी गई है जिससे कि आप अवेर रह सके कि आपको अपने हाथ द चलते नेस्ट क्रेशन पर आयोब आपके सोज में आ गया होगा क्रेशन नमबर टू पर आते हैं हाल ही में किस देश के क्रिकेट बोर्ड को फर्स्ट किलास क्रिकेटर को 25 और ग्राउंड स्टाप को 10,086 साहता देने के गौफना किया दोस्तों ये किस क्रिकेटर बोर्ड न पाकिस्तान बोर्ड ने जो कि क्रिकेटर बोर्ड है उसने फर्स्ट क्रिकेटर को 25,000 और ग्राउंड स्टाफ है उनको 10,086 साहता देने की गौफना किया है चलते नेक्स्ट क्रिकेशन पर क्रिकेशन नमबर थ्री दोस्तों बहुत ही most most important question number 3 हाल ही में कोविड कथा मल्टी मीडिया गाइड किसने लॉंच किया दोस्तों और पढ़ लेते हैं प्यूस गोयल डॉक्टर हर्स वर्दन नरेंद मोधी या फिर इनमें से कोई नहीं तो दोस्तों जिसका right answer हो जाएगा डॉक्टर हर्स वर्दन सि दोस्तों कोविड कथा है क्या है इसमें को बहुत सारा चीज़ोंÃ के दिया हुई है यानि इसके बारें में details में समझाया गया है इस बुक में जो की COVID कथा मल्टी मीडिया काइड है इस बुक में बताया गया है दोस्तों प्लीस नोड कर लेंगे जो भी मैं आपको बता रहा किया गया है दोस्तों ये किसो देज में किया गया है, आप सुरेस के रेट्टी ये भारत के राजदू ब्राजिल में दोस्तों इन नाम नोट कर लेंगे और इनका किस देश में राईजुत मने है ब्राजील ये भी आप नोट कर लेंगे उफ़नमबर पीस का राइट आंसर है चलते हैं और दोस्तों जो ब्राजील है बॉस तो यहान onおおal एक बास के बारे में थोड़ भाणि देख लेते हैं. दोस्तो ब्राजिल की ì्र जरू कर लेंगे। आप वीडियो को पोस्ट करके भी नोट कर सकते हैं साथ में या फिर स्नैप सोड भी ले सकते हो फोन में। चलते हैं नेक्स्ट क्वेशन पर। क्वेशन नमबर 5 पर आते हैं। क्वेशन नमबर 6 पर आते हैं दोस्तों। कर लेंगे और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेंगे। जिससे कि हमारी जो भी नोटिफिशन है वीडियो के आपको डेली बेसिस पर मिलते रहेंगे। चलते हैं नेक्स्ट क्वेशन पर। क्वेशन दोस्तों जो रसिया की जो राजधानिय वो क्या है मोस्कों और वाकि जो करंसी उसका नाम क्या है रसियन रूबल यह दोस्तों वाकि करंसी का नाम है वाकि जो प्रेजिडेंट उनका नाम क्या है व्लादिमार पुतिन यह दोस्तों प्रेजिडेंट है वाकि कहा के रसिया के यह दोस्तों जो फोटो में है यह प्राइमिनिस्टर नाम है आप देख सकते हैं साइडमन की फोटो है और दोस् है तो दोस्तों इन्होंने अपने आपको कोरंटाइन में रखा हुआ है जो यहां के प्राइम मिनिस्टर है चलते हैं नेक्स केशन पर प्लीज इसको नोट जरू कर लेंगे दोस्तों आसा कर तो आप सभी क्येशन को नोट करते हुए जरूर चल रहे होंगे प्लीज इसको नोट जरू कर लेंगे क्वेशन नमबर एट पर आते हैं पर लेंगे इसको हरी में यहां में इसको नोट किसने सुरू किया है ऑफ्सन के पर पढ़ लेते हैं गुगल ने फेस्बुक उसका इनछे से क्या है इन में क्या बहुतने इनमीका कि दस्तों जो कोई 19 है इसके लिए फ़ंड जूचाना थी नहीं जैका जो फन्ड जूटाना+, य। घंड अगि कि एकट़ता को लिगी हैं इसमें सब कुछे भी रहाँ आप देख सकते हैं दोस्तों इसको जोरू चेक करें आई फॉर इंडिया को चलते नेक्स ट्रेशन पर इसका दोस्तों जोरू नमबर बी है इसका राइट आंसर हो जाएगा फिस्बुक दोस्तों वीडियो को लाइक जोरू करें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जोरू कर लेंगा प्रेशन नमबर नाइन खाल ही में किसे 2020 के पुलिजर पुरूसकार से संब्सक्राइब किया गया है दोस्तों और समस्क्राइब पढ़ लेते हैं मुक्तार खान को चुन्नी आनन को दार यासीन को या फिर उप्युक सभी इसका दोस्तों जो राइट आंसर हो जाएगा उप्युक सभी यानि कि जो पुलिजर पुरूसकार दिया गया है 2020 के लिए और दोस्तों यह जो तीनों है यह फोटोग्राफी से संबंदित है यानि कि यह तीनों फोटोग्राफर है यानि कि फोटोग्राफी में दोस्तों इनको पुलिजर पुरूसकार दिया गया है यानि कि फोटोग्राफी में इन कि शुरुवात हुई चलते देखें देख लिए अगबर को दोस्तों आप इसकते हैं कि इनके तीनों की फोटो देख सकते हैं कि इनके फोतो के पूरूशकार दीया गया गया पूलीज्जर पूरूसकार 2020 और जोस्तों आप अधर बढरे, दार यासीन, मुक्तार खान, एंच पूलम्बिया यूनिवर्सिटी देती है जो कि दोस्तो यूसे की यूनिवर्सिटी है दोस्तों ये भी आपको पसमने चाहिए प्लीज इसको नोट कर लेंगे सारे इंपोर्टेंट पॉइंट्स ये आपके लिए लेकर आया हूँ दोस्तों आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं आपको ये वीडियो कहसे लगी प्रकाइब करनाटा ये फिर इनमेंसे कोई नहीं इसका जो राइट आंसर दोस्तों हो जाएगा और दोस्तों आपके लिए बहुत इमेंज करके हम वीडियो लेके आते हैं तो दोस्तों ऐसे ही हमारे चैनल के साथ जुड़े रहें प्यार बनाए रखें और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जुरू कर लेंगा और वीडियो को दोस्तों फैला दीची जिससे कि आपके जो भी दोस्ते आप इनको वह भी ये इस ट्रिक्स के लिए सभी क्वेशन को पढ़ सके और दोस्तों हमारे चैनल ट्रिक्स के लिए वह ज़्यादा फेमस है और दोस्तों जो मध्यपर्देश के बारे में दोस्तों जो मध्यपर्देश की स्थापना वी थी एक नॉम्बर उनीस सचपफन को मध्यपर्देश की स्थापना वी थी महां की राजदानी क्या है बोपाल महां की चीफ निश्टर का नाम क्या है यानि की मुख्यमंत्र ना अब पर रेक है पिर लिजी सिसने को नोट जरूर कर लेंगे, क्योंकि नेसल पर्क एक्जाम में पूछे जाते है बूज जदा I hope आप दोस्तो आपने इसको नोट कर लिया होगा आई होप दोस्तो ऐसे question exam में आ जाते हैं तो दोस्तो जो आप देख सकते हैं जो मध्यपर्देश हो बीच में है मध्यपर्देश इसकी जो boundary लगती है वो उत्तरपर्देश से लगती है राजिस्थान से लगती है गुजराच से लगती है माराश्र से लगती है 36 गड़ से लगती है तो दोस्तो इन स्टेट से इसकी बाउंडर लगती है कितने स्टेट होगे दोस्ते है तीनर दो पांच यानकि पांच स्टेट से इसकी बाउंडर लगती है मध्यपरदेश की ये भी दोस्तो आपको पता होना चाहिए आयोप आपकी सोज में आ गया होगा चलते नेक्स केशन पर आप लिए इसको में नोट कर सकते हैं यह तो सब बॉर्डर बाउंडरी है यानि की जो अदर स्टेट है जो कि हमारी मंद्य परदेश से मिलते हैं चलते हैं नेक्स क्वेशन पर आएउप आप इसको नोट कर लिए होगा क्वेशन नमबर 11 पर आते हैं दोस्तों जो कि इंपोर्टेंट क्वेशन है आने वाले एक्जाम्स के लिए क्वेशन नमबर 11 हाल ही में American Academy of Art and Science में किसे अंतराष्ट्य मानत सदस्य के रूप में नियूथ किया गया दोस्तों ये किसको किया गया है उप्स ऑंस्क्रीबा पढ़ लेते हैं सोबना नरसिमां को परतिमा सिंग को समीरामितल को अमिताभट को तो दोस्तों जिसका right answer हो जाएगा सोभना नरसीमन यानि कि जो option number A है इसका right answer हो जाएगा option number A यानि कि सोभना नरसीमन को मानस अदर से चुना गया इसमें American Academy of Arts and Science में आप लिज इसको नोट कर लेंगे चलते नेक्स क्केशन पर और दोस्तों जो ये सोभना है एक वाज के वाज थोड़ा देख लिएगा मैं आपको पढ़गी बदा देता हूँ थोड़ा picture में सही नहीं दिख रहा है अमेरिकी कला और विज्यान अकादमी ने प्रोफेसर सोभना नरसीमन को समानित किया प्रोफेसर सोभना इनके लिए दोस्तों इन्हों ने अध्याइन किया है इसको इस चीज को देखते वे इनको चुना गया है चलते हैं next question पर I hope आपने note कर दिले होगा मैंने आपको पढ़के बता दे गया बता दिया है आप वीडियो को post करके या फिर वीडियो को देख देखके आप इसको note कर सकते हैं जो मैंने बोला है चलते हैं next question पर question number 12 पर आते दोस्तो हाल ही में किस राज्य सरकार ने फसे हुए लोगो के लिए एक एप लॉंच किया दोस्तो ये किस राज्य सरकार ने किया option subscribe पढ़ लेते हैं हर्यारा ने पस्ची मंगाल ने महराफ्ट ने है फिर इन में से कोई नहीं तो दोस्तो इसका right answer हो जाएगा पस्ची मंगाल यानि कि जो option number B है इसका right answer हो जाएगा और दोस्तो अगर कोई भी चीज आपको trick के माद जमसे याद करने है हमारा platform बहुत ही अच्छा है आप जाके सबी वीडियो को चेक कर सकते हैं देख सकते हैं दोस्तो और दोस्तो ऐसे ही आपने दोस्तों भी पता इस channel के बारे में trick की वीडियो के बारे में crunchy वीडियो के बारे में जो channel का नाम है दोस्तो वह हमारे dreamers ये तो आपको पता ही होगा dreamers हमारे channel का नाम है platform का नाम दोस्तो हमारे जो instagram page है join कर सकते हैं आप जाके कुशन नमबर 13 इंप्रेटेंट है दोस्तों ये भी एक्जाम में आ सकता है कुशन नमबर 13 हाल ही में किस देश के टैनिस खिलाडी यूसुप होसम पर आज इवन पर्शीबन लगा है दोस्तों उप्सिन स्क्रिवा पढ़ लेते हैं किस देश के टैनिस खिलाडी थे फ्रांस के मिसर के इटली के फिर इनमें से कोई नहीं इसका दोस्तों जो right answer हो जाएगा मिस्र यानि की जो option number B है इसका right answer हो जाएगा मिस्र यानि की Egypt की आप इनकी photo देख से साइड में तो दोस्तों इन्होंने fraud वाजी की थी और दोस्तों match fixing के लिए इनको इनको इन पर परतिवन लगाया गया है इस खिलाड़ी पर इनका नाम क्या है यूसुप होसम ये भी आपको पता होना चाहिए आप लीज नोट कर लेंगे इसको वीडियो को post करके और दोस्तों जो मिस्र है एक बार की पर थोड़ा पढ़ लेते हैं मिस्र के बारे में दोस्तों मिस्र की और दोस्तों ये एक अफरिकन सिटी है ऐजीप्ट यानि की मिस्र दोस्तों नील नदी है वो भी येजीप्ट में ही है आपको पता होगा जो कि सबसे लंबी नदी है नील चलते नेक्स क्येशन पर दोस्तों जो भी मैं इंपोर्टेंट इंफोर्मिसन आपको देता हूँ प्लिस उनको नोट के साथ के साथ नोट जोरू कर लिजेगा चलते क्वेशन नोट 14 पर इंपोर्टेंट क्वेशन है दोस्तों यह भी मौश्ट मौश्ट क्वेशन नोट 14 हाल ही में फिना की 2021 विस चैंपियंशिप को कब तक के लिए इस्थागित कर दिया गया है दोस्तों और पढ़ लेते हैं 2023 तक के लिए 2022 तक के लिए 2024 तक के लिए फिन में से कोई नहीं तो दोस्तों जिसका राइट आंसर हो जागा 2022 यानि कि जो अप्सन नमबर B है इसका राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों जो फिना विस चैंपियंशिप थी यह 2021 में होने माली थी लेकिन दोस्तों इसको 2022 में करने का फैसला लिया गया है क्यों लिया गया यह फैसला क्योंकि दोस्तों आपको पता होगा 2020 में टोकियो ओलंपिक होने माले थे लेकिन दोस्तों 2020 में यह नहीं हो सकते तो दोस्तों उनको सिफ्ट कर जा गया है 2021 में उनको shift करते है Tokyo Olympic को तो दोस्तो जो this champions फीना थी इनको shift करते है अब 22 में यानि कि अब 2021 में Tokyo Olympic खेले जाएंगे तो दोस्तो जो Tokyo Olympic थे 2020 में होने वाले चाहिए कब होगी अब 2021 में और जोस्तो जो यह फीना this championship है यह कब होगी 2022 में यह आपको पता होना चाहिए इनके बारे मैंने पहले एक वीडियो में बताया हुआ है चलते नेक्सक्रेशन पर और दोस्तो जो फीना है एक बास के बाएं देख लेते हैं इसकी full form क्या है और दोस्तो जो फीना की full form है वो क्य प्लीज वीडियो को जरूर लाइक करें कमेंट करें आप मुझे बताए कि वीडियो आपको के लिए कैसे लगी क्षिन नमबर 15 पर आते हैं हाल ही में वैग्यानिक परकासन के मामले में अपना देश बारत कौन से स्थान पर रहा दोस्तो और पढ़ लेते हैं दूसरे पर त क्यानिक है साइन्स में तो दोस्तो कोई भी कंट्री अपने इस फिल्ड में कितना इन्वेस्ट करती है इस चीज को देखते हुए तो दोस्तो बारत कौन से नमबर पर है तीसरी स्थान पर रहे बारत यानिकि जो फूर नमबर B है इसका राइट आंसर हो जाएगा आयोप आपने इसको नोट कर लियोगा दोस्तो हमने आपसे कर एक क्वेशन पूछा था क्वेशन में एक बार पढ़ लेते हैं हाल ही में किस राज्य के कीसर को जी आई टैक दिया गया है दोस्तो तो दोस्तो इसको राइट आंसर है वो क्या था बहुत सारे स्टुडेंट दोस्तो इसका राइट आंसर दिया है मैंने सभी कमेंट चेक किया है आप दोस्तो ऐसे मत समझना कि कमेंट चेक नहीं करता हूँ सभी फ्रेंड्स ने ये वीडियो भी हमारे यूजर से है सभी इसका राइट आंसर दिया है यानि कि जम्मु कस्मीर इसका राइट आंसर जो क सारे important question है तो दोस्तो अब हम करने जा रहे हैं और दोस्तो देख लेते हैं कि आज का हमारा question कौन सा है जिसका answer आपको comment करके मुझे बताना है कि इसका answer क्या होगा दोस्तो बहुत ही important question लेकर है यह वाला हल ही में किसने मत कर forward अभयान शुरू किया दोस्तो यह आपको बताना है इसका answer मुझे comment करके कि यह किसने शुरू किया है वर्ल्ड बैंक ने टिक टोक ने वाटसक ने फिर इनमें से कोई नहीं तो दोस्तो इसका answer मुझे आप कमेंट करके बताए कि आपका answer क्या होगा अगर आपने बहुत ह अच्छी से वीडियो देखिया हमारी सरी current affair की तो दोस्तो बहुती आसान तरीके से बहुती आसान भासर में आप इसको राइट answer मुझे बता सकते है कमेंट करके तो दोस्तो आपके कमेंट का मुझे इंतिजार रहेगा आप कितने जल्दी मुझे कमेंट रिके बताते है किसका राइट आंसर क्या होगा और दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो भाई पीडियाप लिंक है आपको डेस्ट्रिस में जाएगा आप जाके वाँ पीडियाप को भी टाउनलोड कर सकते हैं वीडियो को लाइक और दोस्तो चैनल को सब्सक्राइब करना नभूने क्योंकि अगर आप सब्सक्राइब कर लेंगे बैल आइकन दबा लेंगे इससे जो भी हमारी डेली बेसिस की वीडियो है उसका जो नोटिपी किसान है आपको डेली बेसिस पर मिलता रहेगा तो तो स्टो तेंक्यू सू मच्च